बहुत दिन वाद आज वापसी करके हम बना रहे है ये शानदार गुलाब जामुन चीजकेक जिसके लिए हम एक ब्लेंडर में 150 ग्राम्स ओफ बिस्किट को ब्लेंड कर लेंगे और उसमें 80 ग्राम्स ओफ मिल्टेड बटर डालके उसे एक केक टिन में स्पूदेड आउट कर लेंगे फिर इसे फ्रिज में रख देंगे चीजकेक बना रहे हैं तो क्रीम चीज भी घर पे ही बना लेते हैं तो उसमें जाएगा 1.5 लीटर दूद और 250 ml फ्रेश क्रीम अब इसे करडल कने के लिए हम इसमें डालेंगे 1.5 टेबल स्पून विनेगर और इसे एक मसलिन फ्लॉट से छान लेंगे पाच मिनट इसे रेस्ट करने के बाद एक ब्लेंडर जार में नमक के साथ इसे ब्लेंड कर लीजे जब तक ये ऐसा ना दिखने लग जाए फिर इसे क्लिंग फिल्म से रैप करके फ्रिज में रख दीजे ताकि इसका टेक्स्चर अच्छा हो जाए अब अगर सब फ्रॉम स्क्राज बनाने का ठान ही लिया है तो गुलाब जामुन भी बनाई लेते हैं फिर जिसकी रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अब चीज के एक फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं जिसके लिए हम बीट कर लेंगे 375 ग्राम्स अफ क्रीम चीज उसमें डालेंगे 250 ml फ्रेश क्रीम और उसे अच्छे से बीट कर लेंगे इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल स्मूध हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे केशर जो हाफ टीस्पून गरम दूद में सोक किया हुआ है फिर जाएगा एक टीस्पून इलाइची का पाउडर हम इसे वापस अपने हांड मिक्सर से विस्क कर लेंगे मैं चाहती थी मेरा चीज़की एक फिलिंग फोड़ा बेबी पिंक इश कलर का हो तो मैं इसमें एक ड्रॉप रेड फूड जल कलर डाल रहे हूँ आपको नहीं डालना तो आप इस स्टेप को आवाइड भी कर सकते हैं हम चीज़की एक फिलिंग में जेलेटिन ब्लूम करके डालते हैं जिसके लिए हमें 7 ग्राम जेलेटिन और 50 ml थंडा पानी लगेगा इसको हम 10 मिनट ब्लूम होने देंगे और फिर इसे माइक्रोवेव कर लेंगे जेलेटिन अहलका सा थंडा हो जाने के बाद हम इसे अपने चीज़केक फिलिंग में विस्क कर लेंगे अब चीज़केक को असेंबल करने के लिए हमने अपने बनाई हुए गुलाब जामुन को क्वार्टर्ज में कट कर लिया है और एक सर्किलर फॉर्म में अरेंज कर दिया है फिर हम इसमें डालेंगे अपनी बनाई हुए चीज़केक फिलिंग चीज़केक टेंग कम्प्लीटली फिल हो जाने के बाद हम इसे दो से तीन घंटे फ्रीज कर लेंगे या फिर आप इसे ओवरनाइट भी फ्रीज कर सकते हैं चीज़केक को डी मोल्ड करने के बाद आप इस थरह से अपने चीज़केक को डेकरेट कर सकते हैं जैसे मैंने किया है यहाँ इसके लिए मैंने क्वार्टर्स ऑफ गुरलाब जामन और फाइनली चॉप पिस्ता यूज किया है हुमारा चीज की बिल्कुली तयार है और शेयर करना या नहीं है वह आप पर है